जैसे उत्पनीशद आदी में इस पश्ट सिद्धान्त बताया गया है भागवत में भी इस पश्ट रूप से कहा गया है कि विश्वत पत्यादी हे तवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नमहा ये विश्वत की उत्पत्ती इसको स्थित बनाके रखना और पूरे जगत को पोशित करना ये कौन करता है सी कृष्णाय सुरुष्टी का पोशन करने वाले तो सिकृष्ण स्वयम है और वही भगवान है अब नंद्राई जी कह रहे हैं परजन्यों भगवान इंद्र के इंद्र भगवान है अब भगवान दो तो नहीं हो सकते एकम ब्रह्म अध्युतियनास्ति ब्रह्म तो केवल एक ही है शुरुति वेद कहता है और ये इंद्र को भगवान मानकर इसकी पूजा कर रहे है इंद्र को भगवान की विबुति मानकर पूजा किया जाए तो वो स्विकार है लेकिन इंद्र को ही भगवान मानकर पूजा करना तो आचारश याग्या कर रहे हैं कि ये जो यग्य होता था वो शास्त्रुक्त नहीं है वेदुक्त नहीं है क्योंकि श्रोत कर्म होते हैं स्मार्त कर्म होते हैं न ये श्रोत है ना स्मार्त है तो भगवान कहते हैं फिर तो इसको करने का कोई मतलब भी नहीं है यानि इन ब्रजवासियों के अज्ञान को दूर करने के लिए आपने इंद्र याग का भंग किया गुवर्धनलिला का प्रकार बता है कई बार हम सब को भी परमपराओं में धर्म मिलते हैं पूजा अर्चनादी के प्रकार परमपराओं में भी हमारे बाप दादा या पीडियों ने ये किया तो उन परमपराओं में धर्म रहा हुआ ऐसा जरूरी नहीं है कि वो करते आए तो हम भी करें सही तरीके से उसका वास्तविक तरीका क्या है वो जानकर उन परमपराओं का निर्वाह करना चाहिए न कि हमारे बड़े बुज़ुर करते आए तो हम भी वो करते जाए प्राचिन काल से आप ये पूजा अच करते आ रहे हैं कि ये ब्रत हम करते आ रहे हैं या यह पंच देव की पूजा करते आ रहे हैं यह उपासना लेकिन वह शास्त्रुक्त है या नहीं उस विशे को जानकर और फिर उन परंपराओं का निर्वाह करना चाहिए यहाँ यह परंपराओं यह धर्म चल रहा था यह यग्य चल रहा था लेकिन भगवान ने बताया कि वह यह यग्य प्रभु कहते हैं कि बाबा आपकी बात को अगर मैं यह मानू के चलो इंद्र वृष्टी करता है और इंद्र से सृष्टी का जनकत्व चलता है क्याने सृष्टी को पोषण देता है और उससे अपन को सुख दुख का अनूभव होता है तो जो इंद्र ही सुख और दुख का अनूभव कराने वाला है तो फिर हमारे कर्मों की क्या मही मारे जाएगी तो कर्म का तो क्वे मतलब भी नहीं है बड़ा संदर भगवान ने कर्म का उपदेश दिया वहां पर देखिए और यहां पर पर ब्रजलीला अंतर गदी भगवान ने सब प्रजवासी। वहां पर है कर्मनाजायते जन्तु कर्मनेव विलियते determined हम मनुष्यों के जीवन में दुख या सुख ये हमें कर्म के आधार पर ही मिलता है भैक शेम ये सब कर्म के आधार पर राप्त होता है हमारे शुक और दुख का कारण अन्य किसी को मानना ये मनुष्य का सबसे बड़ा अग्यान कहा जाता है जो हम अपने सुख और दुख के कारण अन्य किसी को मानेंगे तो तो सुख दुख की निवरुत्ती कभी होगी ही नहीं क्योंकि वो दूसरा तो हमेशा कोई ना कोई रहने वाला ही है यानि याद रखिए प्रिये जनों अपने जीवन में सुख और दुख केवल और केवल हमारे कर्म के आधार पर क्योंकि कर्म भी कई प्रकार के हैं वाचिक कर्म होते हैं मानसिक कर्म होते हैं हमारे प्रारब्द भी हमारे से जुड़ा हुआ है यानि वो प्रारब्दादी के कर्मों के चलते ही कर्म तो सबको भोगने ही पढ़ते हैं कि वो शुक रुख में हो या दुख रुख में तारो के तेज में चांद छुपे नहीं सुरज छुपे नहीं बादल छाय रण चड़ें रजबूत छुपे नहीं प्रीत छुपे नहीं पीठ दिखाय कवी गंग कहे सुन शाह अकबर कर्म छुपे नहीं भबूत लगाए पि वो प्रारप्त हो या हमारे इस वर्तमान के समय में जो भी हम कर्म कर्म रहे हैं पि वो वाचिक कर्म हो मानसिक कर्म हो वहां कर्म भोग नहीं पड़ते है भागवत में जहां पंचम स्कंद में नर्कों का वर्णन आया है वहां इस विशे का भी प्रतिपादन किया गया है कि जो मनुश्य में एक शरीर हूं और अपने आपको शरीर मान कर देह गेह परिवार में ही जो निरंतरत है शरीर के कोड़ पूरे करने में ही जो जीव लगा हुआ है उसे अमुक नर्क की यातना भोगनी पड़ती है यानि ऐसे जो सांसारी के जो जीव हैं जिनके चित बृत्ति जिनका मनशा निरंतर भोग का ही चिंतन करते रहता है शब्द, स्पर्ष, रूप, रस और गंद ये पांच प्रकार के विशे हमारे शास्त्रों में बताए गए हैं जिवहा को शब्द अच्छा लगता है, तवचा को स्पर्ष अच्छा लगता है, आँखों को रूप अच्छा लगता है, कानों को शब्द सुनना अच्छा लगता है, जिवहा को रस अच्छा लगता है, नासिका को गंद, ये पांच प्रकार के विशे हैं हमारी पाँच ग्यानेंद्रे और पाँच कर्मेंद्री है और जिनकी ये इंद्री यहां केवल इन विशेवों में लगी हुई रहती है तो उन्हें अमुक नर्क की आतना भूगनी पड़ती है यानि ये कर्म ही प्रियजनो सुख दुख का कारण है कर्मानुगो गच्छती जीव एक धना निभूमव पशवश्च गोष्ठे भार्या ग्रहद्वारी जनस मशाने देहश्च तायाम पर लोके मारगे कर्मानुगो गच्छती जीव एक बड़ा सुन्दर विशय का यहां पर निरुपन किया गया कि मनुश्य जिन चीजों के लिए निरंतर प्रयत्नशील है गती शील है चिंतनशील है वो सब बस्तुएं तो प्रित्वी पर ही रह जाती है जब पर लोक के मारग में जाने का समय आता है किसके लिए हम प्रवृत्वी शील है किसके लिए चिंतनशील है किसके लिए गती शील है धन लेकिन जब पर लोक के मारग में जाने का समय आता है तो धनानी भूमो यानि केवल संग्रह करना संचय करना ये बृत्ती साथ में कोई चीज आने वाली नहीं है हाँ धन जीवन जीने के लिए आवश्यक है हम उसको नकार नहीं सकते है जीवन जीने के लिए कुछ साथन हमें चाहिए वस्तू चाहिए जिसके लिए द्रव्य लेकिन याद रहे वो धन साथन है धन को ही जीवन का लक्श मान कर उसके पीछे भागना इसको मुर्खता या इसको अग्यान कहा जाता है बाकि धन ऐसा नहीं हम कोई भी मना नहीं कर सकता है हम यहां से कह सकते हैं शास्त्र के भई धन के पीछे धन सबकी आवश्यक्ता है जीवन में जीने के लिए साधन वस्तुएं वो सब धन से खरी दी जा सकती है तो धन एक साधन रूप कहा जा सकता है धन फल नहीं है कितना यह धन कमा लो एक सांस नहीं उससे जूड सकते जीवन की वस्तुएं इकठे करने में मूल जीवन को न भूल जाए बीच में अभी जब यह महामारी का समय गया कितने कितने लोगों ने लाखों रूपे खरच कर दी है एक स्वास वापिस खरीद के नहीं ला सकते पैसे धरे के धरे रहे गए सब जानते हैं हम किसी ने 15 लाग खरचा किया किसी ने 20-25 लाग रूपे उसमें निकल गए लेकिन फिर भी डॉक्टर सौरी माफ करना हम नहीं बचा सकते वो कह अरे मैं तुझे जितना चाहूं इतना पैसे दे दूं ले पैसे ले पैसे से काम नहीं होगा अब हमारे हाथ में नहीं है यानि पैसा ठीक है जीवन की आवश्यक्ता है लेकिन पैसा ही सब कुछ नहीं है इतना सा सत्य को जान ले क्योंकि धन भूमी पर ही रह जाएगा वो साथ में नहीं आएगा आएगा